trichup hair oil का ऑनेस्ट रिव्यू एंड अपना पर्सनल experience आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आप इस ऑयल को यूज़ करते हैं या फिर यूज़ करने का सोच रहे हैं तो आप एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो से आपके बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो चलिए फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेंशन किया गया है trichup hair oil healthy long and strong. यहाँ ये जो हेयर ऑयल है ना, ये क्लेम करता है कि ये आपके बालों को हेल्दी बनाए रखेगा, बालों को लंबा करने में हेल्प करेगा एंड आपके बालों को स्ट्रॉन्ग रखेगा, ठीक है। एंड अगर हम बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें दो ही मेन इंग्रेडिएंट्स है। फर्स्ट है सिसमे ऑयल एंड सेकेंड है कोकोनट ऑयल। अगर हम बात करें इसके सेल्फ लाइफ के बारे में तो इसका सेल्फ लाइफ थ्री इयर्स है, तीन साल में आपको इसे ख़त्म करना है। एंड इसका नेट वॉल्यूम है hundred M L, hundred M L में आपको पे करना होगा one seventy five rupees. And इसके साथ साथ यहाँ पर ना दो शैम्पू भी फ्री में मिलता है, that means इसके अंदर है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये सैशे में आता है और इस तरह का। I think इसका प्राइस है थ्री रुपीज़, मतलब एक सैशे तीन रुपीज़ का आता है। तो यहाँ पर दो मिला हुआ है, आप ट्राई कर सकते हैं कि ये शैम्पू अच्छा है या फिर नहीं। इसके लिए यहाँ पर ये दिया गया होगा I think. And इसके अंदर कुछ इस तरह का बॉटल आता है। ये जैसे बहुत पहले जो निहार का बॉटल आता था ना, सेम वैसे ही मुझे लगता है देखने में। एंड इसका स्मेल के बारे में अगर हम बात करें ना, तो जैसे सेसा हेयर ऑयल का स्मेल है ना, सेम मुझे एकदम डिट्टो मैच करता है, इस तरह का लगता है मुझे, मेरे पर्सनल, मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। एंड अगर हम इसके थिकनेस के बारे में बात करें तो ये बहुत ही लाइट वेट है। जैसे कोई भी आयुर्वेदिक ऑयल होता है ना, उस तरह का इसका थिकनेस नहीं है, बहुत ही वाटरी कंसिस्टेंसी में है। नॉर्मल हेयर ऑयल जैसे निहार होता है ना, सेम वैसे ही। एंड गाइस ये तो हो गया इसका ओवरव्यू या फिर रिव्यू। एंड अब हम बात करते हैं मेरे पर्सनल experience के बारे में। फ्रेंड्स, मेरे पर्सनल experience पर मैं आपको सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि फ़िलहाल तो मैं इसे यूज़ नहीं कर रही हूँ, यूज़ कर रही हूँ बट अभी ये सिर्फ सप्ताह दिन हुआ है या फिर सात से आठ दिन ही हुए होंगे। बट 2015 में ऑयल यूज़ करना स्टार्ट करी थी। एंड उन दिनों में क्या करती थी, जैसे हम नॉर्मली कोई भी हेयर ऑयल अप्लाई करते हैं ना, सेम वैसे ही यूज़ किया करती थी, बट hairwash karne ke bad मैं अप्लाई करती थी। जब मेरे बाल थोड़े बहुत ड्राई हो जाते थे तब दो से तीन बूंद लेती एंड अपने पूरे बाल पर बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेती थी एंड अप्लाई कर लेती थी। उस टाइम मेरे बाल का साइज कुछ इतना था होगा, इतने लंबे बाल नहीं थे, बहुत छोटे बाल थे, तो दो से तीन बूंद में बहुत ही अच्छे से अप्लाई हो जाते थे। एंड अप्लाई करने के बाद ट्रस्ट में फ्रेंड्स दो से तीन दिन मैं ऐसे ही छोड़ देती थी, चौथा दिन लगभग में मैं अपना हेयर वॉश करती थी। ये तरीका बिल्कुल गलत है, क्योंकि इतना ज़्यादा दिन हमें हेयर ऑयल अप्लाई करके नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से ना हमारे स्कैल्प पर धूल मिट्टी जमा हो जाते हैं जो हमारे बालों को नुकसान पहुंचाते हैं। बट उस टाइम बचपना था तो मैं ऐसे ही करती थी। बट ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, मैं एक सेंटेंस में आपको कहना चाहूँगी कि ये जो trichup hair oil है ना, उस टाइम मेरे बालों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट दिया था। काफ़ी मेरे बालों का लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया था, बहुत ही तेज़ी से, बहुत ही फास्ट हेयर ग्रोथ हुआ था।
एंड हेयर फॉल तो एज it is ही रहा था लगभग, थोड़े बहुत कम हुए थे होंगे बट उतना ज़्यादा उस टाइम हेयर फॉल होते नहीं थे क्योंकि बाल छोटे थे तो छोटे बालों में ना उतने ज़्यादा हेयर फॉल नहीं होते हैं। एंड इसके साथ साथ मैं उस टाइम भी फोलिक एसिड टैबलेट लेती थी एंड अभी भी लेती हूँ तो इस वजह से हेयर फॉल बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। तो अगर आपको भी हेयर फॉल का बहुत ज़्यादा इशू है ना तो आप इस तरह का ऑयल कोई भी यूज़ ऑयल आप यूज़ करते हैं तो उसके साथ साथ आप फोलिक एसिड टैबलेट यूज़ कर लीजिए, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। एंड फोलिक एसिड टैबलेट का I think कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि अभी तक मुझे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं हुआ है, मैं बहुत पहले से इसे यूज़ करती हूँ। तो फ्रेंड्स I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया। अच्छा मैं उस टाइम का आपको बात, बात बताई ना 2015 लगभग का, उस टाइम मेरे बालों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट दिया था बट हाल फिलहाल में मैं इसे परचेस करी हूँ। I think winter season start हो रहे हैं, इसलिए ये मेरे स्कैल्प पर सूटेबल नहीं हो रहा, क्योंकि हाल फिलहाल में जब से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ तब से मेरे बालों का गिरना बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है। एंड बहुत सारे ऐसे ऑयल हैं जो ठंडी में मेरे बालों के लिए सूटेबल नहीं होते हैं, बाकी सभी इस सीज़न में सूटेबल हो जाएंगे बट विंटर सीज़न में सूटेबल नहीं हो पाते हैं। तो हो सकता है विंटर का इशू होगा, या फिर मुझे लगता है ना इसका जो फ्रेगरेंस है वो पहले के कंपेयर में थोड़ा सा डिफरेंट है, मुझे ऐसा फील हुआ। तो अगर इस पर कुछ इम्प्रूवमेंट लाया गया है पहले के कंपेयर में तो हो सकता है उसके वजह से भी ये सूटेबल नहीं हो रहा होगा। तो टोटली ये हमारे स्कैल्प पर डिपेंड करता है कि ये जो ऑयल है ये हमारे लिए वर्क करेगा या फिर नहीं करेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया होगा, बट फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का 100% आंसर करूंगी। एंड अगर आपको कोई दूसरा प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए तो भी आप हमें कमेंट भी बताइए, मैं जितना जल्दी पॉसिबल हो आपके लिए रिव्यू एंड अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स बस आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।